नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो लेकर आया हूं वो वीडियो है डेली स्वैग का और इसका टाइटल है पाकिस्तान से sorry to India, Pakistan team go to India for World Cup. आपको याद है किस तरह बड़े-बड़े बवाल किए जा रहे थे कि जी एशिया कप में अगर पाकिस्तान खेलने इंडिया की टीम नहीं आएगी तो हम ये कर देंगे, तो हम वो कर देंगे, तो हम वर्ल्ड कप खेलने नहीं जाएंगे, तो ऐसा हो जाएगा, तो वैसा हो जाएगा। और मैं डे वन से कह रहा हूं कि पाकिस्तान की हिम्मत नहीं है कि वो बोलने के सिवा करके दिखाए, और हुआ भी वही। पाकिस्तान की टीम जो है वो तैयार हो गई है कि जी हम इंडिया में आकर मैच खेलेंगे वर्ल्ड कप का। मार बड़ी-बड़ी बातें की गई, बड़े-बड़े प्लेयर्स ने पता नहीं क्या-क्या कह डाला कि इंडिया तो की तो ऐसी, इंडिया की तो वैसी। जनता भी जोश में थी कि अरे हम नहीं जाएंगे और ये करेंगे, हम ऐसा करेंगे, वैसा करेंगे। सब फुस पड़ गया। हिम्मत नहीं है आपकी आईसीसी के टूर्नामेंट को ना कहने की, और ये मैं डे वन से कह रहा हूं, और वही हुआ। तो चलिए अब इस पर पाकिस्तान की जनता क्या कहती है ये जरा सुनना बड़ा मजेदार रहने वाला है। आइए।
माशाअल्लाह क्रिकेट में इंटरेस्ट इंटरेस्ट रखते हैं?
हाँ जी, हाँ जी, क्यों नहीं जी, क्यों नहीं।
अच्छा, कौन सा प्लेयर फेवरेट है?
हाँ, कोई एक नहीं है, हम खाली पाकिस्तान टीम को नहीं फॉलो करते, हम जिसे कहते हैं ना कि पूरी दुनिया की क्रिकेट को फॉलो करते हैं।
अच्छा,
उसमें मुख्तलिफ प्लेयर आ जाते हैं, कोहली, विलियमसन, बाबर,
सबसे पहले कोहली का नाम लिया।
बनता भी उसी का ही है फिलहाल।
अच्छा, ज़बरदस्त हो गया।
<laughs> उसमें कोई शक नहीं है।
सर, इसी रिलेटेड खुशखबरी देता जाऊँ, पाकिस्तान एग्री हो गया वर्ल्ड कप के लिए जाने के लिए इंडिया।
हाँ जी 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 बिल्कुल।
क्या कहना चाहेंगे, कितनी खुशी हो रही है
वो नहीं था, वो तो बस एक जिसे कहते हैं ना कि एक कौमी सतह पे ना या हुकूमती सतह पे एक प्रेशर बनाना था इंडिया पे।
लोगों को दिखाने के लिए?
हाँ जी, ज़रा इंडिया पे प्रेशर बनाना था और अच्छा किया है। ये बनता था कि ज़रा उनको भी थोड़ा आइडिया हो कि हमारी टीम ये नहीं है कि जी जब दिल किया इंडिया आ गए, ठीक है, जब दिल किया वापस चले गए। तो अच्छी बात है कि थोड़ा एक प्रेशर बनाया उन पे कि हमारी हुकूमत नहीं नहीं हमने उन पे बनाया ना, देखो ना इजाज़त तो हमारी हुकूमत ने दी है ना, तो उसी वजह से उन पे प्रेशर था कि पता नहीं पाकिस्तान आता है नहीं आता।
उन पे या उन्होंने हम पे बनाया, हमने उन पे बनाया? अच्छा,
और इस अगर आप देखें तो बड़ा डिपेंड करता है, अगर आईसीसी इवेंट में पाकिस्तान ना जाता तो बड़ा नुकसान था उनका भी।
उनका भी।
जी जी क्यों नहीं, आप देख लें दुनिया में इस वक्त सबसे ज़्यादा जो व्यूअरशिप है वो पाकिस्तान इंडिया के मैच की है।
अच्छा, तो हम पाकिस्तान से मैच हम बहुत ज्यादा नहीं खेल रहे, तो क्या हमारी बीसीसी कमजोर पड़ गई है या क्या हमारी बीसीसी की कमाई कम पड़ गई है? और आप कह रहे हैं कि जी प्रेशर बना। कैसे आईक्यू लेवल के लोग हैं आप लोग यार। पहले आपने कहा कि हम नहीं जाएंगे, एशिया कप में आ रहे हैं तो हमें भी बाइकआउट करना पड़ेगा, हम बाइकआउट कर देंगे, ये कर देंगे। आपने सारे हथकंडे अपना लिए। इंडिया ने कहा ठीक है भाई जो करना है करो, अपने को क्या, अपने को तो मैच कराना है बॉस। एक टीम नहीं आएगी पाकिस्तान, उसका बिना भी मैच होगा। लेकिन बड़ा नुकसान किसका होता? बड़ा नुकसान होता जी आपका। आईसीसी के टूर्नामेंट को आप मना करते, आप पर बिलियन ऑफ डॉलर्स का फाइन ठोका जाता। तो ये मत कहिए कि प्रेशर बनाया, इसको कहते हैं थूक के चाटना।
कि पहले थूकते रहे नहीं जाएंगे। इंडिया समझता क्या अपने आप को, बीसीसीआई क्या समझता अपने आप को? बाद में जब कोई भाव नहीं मिला, ठीक है फिर चले जाएंगे हम खेलने। इसको प्रेशर बनाना नहीं कहते, थूक के चाटना कहते हैं सर। <laughs>
तो अगर वही ना होता तो आपको सिक्सटी परसेंट तो वहीं पे लूज़ हो चुके हुए थे इकोनॉमी।
खुशी तो हो रही होगी ना कि इंडिया भाई जा रहे हैं, वो हम हमारे भी वीज़े लगेंगे, हम भी जाएंगे और मज़ा तो आएगा देखने में, क्या ख्याल है?
हाँ जी जी क्यों नहीं, पाकिस्तान इंडिया का ना एक जो राइवलरी है ना बड़ी पुरानी चल रही है और एक अच्छी बात है। हम तो चाह रहे हैं कि जो ज़का अशरफ ने रिसेंटली बयान दिया है ना, उसमें उसने कहा कि जी जिन्ना और गांधी एक सीरीज़ होनी चाहिए, ठीक है, तो हम तो उस सीरीज़ का भी इंतज़ार कर रहे हैं कि जिसमें हम रेड बॉल क्रिकेट देख सकें।
अच्छा, ज़बरदस्त हो गया।
जी
क्या कहना चाहेंगे, पहले तो हम कह रहे थे कि भाई जाना ही नहीं है किसी भी सूरत जब तक इंडिया नहीं आएगा, अभी इंडिया आ भी नहीं रहा, हम जा भी रहे हैं, प्रेशर किधर बना है?
नहीं अच्छी सर देखें ना, आप समझ ले आपके वो इंडिया जो है ना वो वही सारी क्रिकेट चला रहा है, तो आप में अभी आप में अभी इतनी will power नहीं है कि आप उनका मुकाबला कर सकें।
एग्जैक्टली, ये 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 फैक्ट है।
पहले फाइनेंशियली ख़ुद को स्ट्रॉन्ग करें, उनके लेवल पे आएँ, फिर उसके बाद अच्छा लगता है कि हम उनके साथ ज़रा
अभी 30 सेकंड पहले यही भाई साहब कह रहे थे जी हमने तो प्रेशर बनाया इंडिया पर। अभी 30 सेकंड पहले यही कह रहे थे कि हमने तो जी दबाव में ला दिया बीसीसीआई को। 30 सेकंड में अपनी ही बातों को पलट गए जी क्रिकेट तो इंडिया ही चला रहा है। तो भाई साहब के लिए तालियां।
मुकाबला करें।
आर्ग्यू करें।
जी जी बिल्कुल, जी बिल्कुल, इसमें कोई दो राय नहीं और अच्छी बात है पाकिस्तान गया है और वर्ल्ड कप है।
अभी वो क्रिकेट का अब्बू बना हुआ है इस टाइम,
हाँ है, लेकिन तबीयत सेट कर रहा है पाकिस्तान अब उनकी ना रोड।
किस तरह से तबीयत सेट कर रहा है वो तो थोड़ा बताएं ना, फैक्ट्स पे बात करते हैं।
आप सर देखें ना, आप फैक्ट अगर आपने निकालने हैं ना तो आप टोटल जो आज तक पाकिस्तान इंडिया के मैचेस हुए हैं ना, तो अभी भी पाकिस्तान टॉप पे है, ठीक है।
जी, कौन से मैचेस पे?
वन डे में भी, टी ट्वेंटी में भी आप देख सकते हैं।
हम्म,
टी ट्वेंटी में मेरा ख्याल है मुकाबला क्लोज है, लेकिन रेड बॉल क्रिकेट में और वन डे क्रिकेट में पाकिस्तान अभी भी डोमिनेट कर रहा है, ठीक है।
हाँ जी, वो कर रहा है।
हाँ वर्ल्ड कप में आप कह सकते हैं कि ज़रा हमारी थोड़ी परफॉर्मेंस नीचे है, लेकिन तोड़ दिया है ना, अंडा तोड़ दिया है ना टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में, तो इंशाल्लाह ये वर्ल्ड कप इसमें भी।
हर वर्ल्ड कप में आके हम टांग कापे टांग जाती है हमारी, क्या बात है।
अच्छा जी, वर्ल्ड कप क्यों इतना इंपॉर्टेंट होता है क्रिकेट में या किसी भी स्पोर्ट्स में? अगर वर्ल्ड चैंपियनशिप होती है तो क्यों इंपॉर्टेंट है? इसका बेसिक इस क्वेश्चन का आंसर यह है कि जी वो बहुत खास होता है, स्पेशल होता है, क्योंकि तभी आपकी बात पता चलती है कि आप कितने पानी में हैं। क्योंकि यहां मुकाबला दो टीमों के बीच नहीं हो रहा होता, यहां पे सारी टीमें एक साथ खेल रही होती हैं और वहां पर आपको परफॉर्म करना होता है। इसलिए वर्ल्ड कप इतना इंपॉर्टेंट होता है और इसीलिए वर्ल्ड कप के मैचेस में जीत हार जो होती है वो बाकी मैचेस से ज्यादा मायने रखती है।
और वर्ल्ड कप में पाकिस्तान की परफॉर्मेंस इंडिया के खिलाफ बहुत ही बुरी है, बहुत ही बुरी है, बहुत ही बुरी है। तो ये कहना कि जी अरे हमारे सामने तो इंडिया कुछ नहीं है, तो खैर ये आप लोगों के सोचने समझने पर डिपेंड करता है। बाकी वर्ल्ड कप की परफॉर्मेंस ही मानी जाती है कि बॉस ये जहां पर दुनिया भर की टीमें लड़ रही थी वहां पर ये परफॉर्मेंस निकल कर आई है, तो बात वो है। और वहां पर इंडिया के सामने आप बहुत पीछे हो अभी इंडिया से, बहुत, एक आध मैच नहीं बहुत।
तोड़ेंगे इंशाल्लाह, क्यों नहीं।
लेकिन हो क्या जाता मुझे ये नहीं समझ में आती, सारी गेमों में जीत जाते हैं लेकिन वर्ल्ड कप में जब मैच होता है इंडिया पाकिस्तान का, वहाँ पर हमारी टीम की कापे टांग जाती हैं।
नहीं वो नहीं बात है, वो दरअसल ना एक फैक्टर था धोनी का। तो मेरे नज़दीक ये है कि धोनी का फैक्टर जो है ना, वो पाकिस्तान का मुकाबला इंडिया के साथ नहीं था, पाकिस्तान का मुकाबला था धोनी के साथ। तो धोनी अब चला गया है, ठीक है, वो मास्टरमाइंड था।
धोनी वन मैन आर्मी था।
हाँ जी, कोई शक नहीं जी, वो पूरी टीम को हिला देता था, ठीक है।
अच्छा, क्या उसकी कौन सी ऐसी बात थी जो कि सबसे बेहतर थी?
अब शायद आपको याद होगा, आपने 2007 का अपने बचपन में वर्ल्ड कप का फाइनल देखा होगा, ठीक है, और उसमें एक ग्रुप स्टेज में भी मैच हुआ था आपका इंडिया के साथ।
जी।
अब उसमें जो थ्रो थी ना, थ्रो जो विकेट को करनी थी, तब सुपर ओवर नहीं होता था। अब हमारा विकेट कीपर कामरान अकमल साहब, ये विकेट है तो इस तरफ खड़ा था, धोनी बिल्कुल बैक साइड पे खड़ा था विकेट के, ठीक है, हाँ, तो वहीं से समझिए कि उसका जो माइंड है ना वो दो आता गया है।
इस तरफ खड़ा है। हाँ जी, वो बार बार दिखा भी रहे थे वो। भाई वर्ल्ड कप ले गया बंदा, जिता दिया अपनी कंट्री को।
हाँ जी, क्यों नहीं जी, क्यों नहीं, वो डिजर्व वो डिज़र्व करता था और उसने नो डाउट बड़े प्लेयर्स दिए हैं। अब देखें ना, अब की जो टीम है, अब की जो इंडियन टीम है ना, वो बड़ी ना कोलैप्स कर गई हुई है मेरी नज़र में। आपको आज भी सिर्फ एक ही प्लेयर का ख़तरा है, वो है कोहली। अब देख लें मेलबर्न वाले में, हाँ जी, ऐसे ही है, ऐसे ही है।
विराट कोहली कुछ भी हो जाए पाकिस्तान के अगेंस्ट ऐसे चलता है जैसे कि आखिरी वो गंद ही नहीं रह जाती, गोली ना भी हो फिर भी चलती है।
हम्म, हाँ, उसमें कोई शक नहीं।
वो हिसाब है विराट कोहली का पाकिस्तान के अगेंस्ट।
आप देख लेना मेलबर्न वाला मैच है जो रिसेंटली हम खेले हैं, ठीक है, अगर विराट, हाँ हाँ, विराट कोहली नहीं, ठीक है, वो तो क्रिकेट है, वो कोहली ही मार सकता है।
जी, जो हारिस रऊफ को छक्का मारा उसने, नहीं नहीं वो वाला छक्का वर्ल्ड के अंदर कोई भी आज तक प्लेयर नहीं मार सका जो उसने मारा,
और नहीं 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 नहीं, ये ये शायद हम कुछ ज़्यादा वो कर रहे हैं, बाबर ने मारे हैं, इवन बटलर ने मारे हैं, हाँ हाँ मारा हुआ है, आप देखें, आपको आइडिया होगा।
वो वाला छक्का यहाँ से उठाना।
जी जी सर, क्यों।
अच्छा छोड़ो सर, नहीं मानोगे ना आप, तो मैं आपको जो बॉलर थे रऊफ साहब थे ना, उन्हीं की ज़बानी सुनवाता हूँ। उस बॉल पर छक्का खाने के बाद उन भाई साहब को कैसा महसूस हुआ था और विराट कोहली के बारे में वो क्या कह रहे हैं, सुनिए।
मेरा सवाल ये है कि जब आपको विराट कोहली ने दूसरा छक्का मारा था वर्ल्ड कप में फाइनल में, तो आपका रिएक्शन उस वक्त क्या था और आपके मुंह से क्या निकला था उस वक्त?
हाँ
वो जो छक्का लगा वहाँ पे थोड़ा मुझे हार्ट हुआ, निकला ऐसा कुछ भी नहीं मुँह से, बस पर्सनली हार्ट हुआ यार, थोड़ा सा गलत हो गया।
हाँ, लेकिन यार मसला बताऊं क्या है हारिस भाई, बॉल ठीक थी, वो वो शॉट बहुत अच्छा था यार।
देखिए अब सब जो क्रिकेट को जानते हैं, वो जिस तरह का प्लेयर है वो मेरे ख्याल से वो भी एक ही दफ़ा शॉट खेल सकता है ऐसी, और वो उसने खेल दी है।
हाँ। हाँ, वो खेल <laughs> जो ये क्या बात हुई यार?
देखिए मुझे पता है ना कि वो शॉट्स बहुत कम लग सकते हैं, वो बार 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 नहीं लग सकते।
हाँ, लग सकती हैं, हाँ, हाँ।
अब उसकी टाइमिंग ऐसी हो चुकी है और वो छक्का हो चुका है।
हाँ, वो वो बहुत अच्छा छक्का था।
समझ में आई बात? बॉल खराब नहीं थी, सामने विराट कोहली था, ये फर्क है। तो वो कोई साधारण छक्का नहीं था, उस तरह का बाबर आजम ने भी छक्का नहीं मारा है, याद रखिए।
क्यों नहीं, वो लगे हुए हैं छक्के, ठीक है, लेकिन नो डाउट वो अच्छा प्लेयर है। और अभी भी आप कोहली को पकड़ लेंगे एशिया कप में, वर्ल्ड कप में, तो वो हमसे नहीं जीत सकते।
अच्छा, मतलब कोहली को पकड़ना अब हमने।
सिंपल सी बात है। हाँ, मेलबर्न का मैच कितनी बड़ी एग्जांपल है आपके पास, ठीक है, उसमें अगर कोहली को आप जल्दी पकड़ लेते तो मैच मेरा ख्याल है वो एक सौ बीस पच्चीस में।
कोहली को कौन पकड़ सकता है?
आ, कोहली को आई थिंक नसीम शाह, शाहीन अच्छा है, गुड है, नो डाउट, लेकिन जो नसीम है ना, कोहली फंसता है चौथे स्टंप पे, ठीक है, जो मैंने चीज़ नोट की है ना।
शाहीन नहीं पकड़ सकता। अच्छा, मोहम्मद आमिर को ले आए कोहली के लिए?
हाँ नहीं जी नहीं, आमिर की क्रिकेट ख़त्म हो गई अब। आमिर का एक टाइम था, ठीक है, लेकिन अब आमिर की जो क्रिकेट है ना वो ख़त्म हो गई है।
अच्छा अच्छा,
मेरे ख्याल से ना नसीम शाह उसको पकड़ेगा, क्योंकि जो स्काउट स्विंग है ना वो बड़ा लेट होता है और वो पकड़ सकता है, क्योंकि वो मिडिल स्टंप से जब चौथे स्टंप पे गेंद जाएगा ना आउट स्विंग हो गए, वहाँ पे उसकी स्निक लगती लगती है।
हम्म, काफ़ी डीप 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 आपकी नॉलेज है क्रिकेट के बारे में।
आमिर ने भी लगवाई है। हाँ जी, हम खुद क्लब क्रिकेटर रहे हैं ना, इसी वजह से थोड़ी बहुत खेले हुए हैं।
ज़बरदस्त यार, ज़बरदस्त। कोई मैसेज देना चाहेंगे लास्ट पे पीस का, कोई प्यार का मैसेज दे दें
हाँ जी, किसके लिए? टीम के लिए
दोनों टीमों के लिए जो खेलने जा रही हैं, पाकिस्तान इंडिया दोनों के मैचेस।
जी, इंशाल्लाह इंशाल्लाह पाकिस्तान डोमिनेट भी करेगा। और बाबर आजम के लिए एक यही पैगाम है कि जो माइंडसेट उसने टीम का बना दिया है ना, इसको तोड़ना नहीं है, कि ये प्रेशर वाले मैच को एंजॉय करना है बस, जैसे कर रहे हैं और जीतेंगे इंशाल्लाह।
बहुत अच्छा लगा बात करके, thank you so much and nice to talk with. अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप?
वालेकुम सलाम। जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का शुक्र।
सर नाम आपका?
मेहर लियाकत।
आपका नाम सर?
खुर्शीद खान।
सर एक सवाल लेकर आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। सर आज हमारी टीम ने ऑफिशियली तौर पर अनाउंसमेंट कर दी कि हम प्ले करने जा रहे हैं इंडिया वर्ल्ड कप के लिए। क्या समझते हैं, इंडिया की टीम आ नहीं रही और हमने एग्री मतलब एग्री हो गए जाने के लिए, क्या हमने घुटने टेक दिए इंडिया के आगे?
ਨਾ ਨਾ, ਅੱਲਾ ਮਾਫ ਕਰੇ, ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਟੇਕਾਂਗੇ। ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਸੀਂ ਜਿੱਤਾਂਗੇ ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਫਤਿਹ ਹੋਏਗੀ ਸਾਡੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ।
आप बताएं।
हमें जी इंडिया के आगे कभी भी घोड़े नहीं टेकने चाहिए।
तिरानवे हजार घुटने एक साथ टिके थे। बत्ती जली कुछ याद आया कुछ? ये तो खैर क्रिकेट की बात है। जंग में पाकिस्तानी की अजीम फौज तिरानवे हजार, ना ना कहां घुटने टेकते हैं सर आप, एक ही बार टेका है बस। वर्ल्ड वॉर टू के बाद वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया आपने घुटने टेकने का, तिरानवे हजार ने एक साथ टेके। <laughs>
ना ही
नहीं नहीं, मैं बात कर रहा हूँ, पहले तो हमने कहा था कि भाई हम नहीं जाएंगे इंडिया खेलने, जाएंगे नहीं, वो एशिया कप खेलने के लिए हमारे पास नहीं आ रहे, तो लेकिन हमने फिर भी मान लिया। क्या कहना चाहेंगे?
ਅਸੀਂ ਕਹਿ
हम ये कहना चाहेंगे कि हमें बिल्कुल नहीं जाना चाहिए वहाँ पे, नहीं जाना चाहिए।
नहीं जाना चाहिए सर, लेकिन हमारे ऑफिशियली तौर पर अनाउंसमेंट कर दी कि हम जा रहे हैं।
क्या वो तौर पे अनाउंसमेंट तो बड़ी बड़ी चीज़ें होती हैं, लेकिन अगर देखा जाए ना तो हमें इसमें गैरत नाम की जो चीज़ होती है ना उस उसके लिए हमें नहीं जाना चाहिए। क्योंकि वो यहाँ पे नहीं आए, उन्होंने कहा जी कि हम न्यूट्रल ग्राउंड पे खेलेंगे, तो वो श्रीलंका में है ना उन्होंने टूर्नामेंट करा दिया है। अब हम क्यों जा रहे हैं, हमें क्या कौन सी मजबूरी ऐसी कि हम इंडिया के साथ जो है ना वहाँ पे खेलने जा रहे हैं।
सर उन्होंने जवाब पेश किया ना, उन्होंने कहा कि भाई चलते फिरते यहाँ पर इनके जो एक्स प्राइम मिनिस्टर उन पर फायरिंग हो जाती है, तो हम दुश्मन देश हैं, तो वहाँ पर गए तो इसकी क्या गारंटी है कि हमारे क्रिकेटर्स पर ये हमला नहीं करेंगे।
अच्छा, फिर फिर उन्होंने ये किया है कि अब वो इन्होंने सिक्योरिटी मांगी है कि जी हमें सिक्योरिटी मिलनी चाहिए हमारी टीम को।
उन्होंने कहा कि भाई हमें सिक्योरिटी के सिक्योरिटी कंसर्न्स है तो हम पाकिस्तान नहीं जाएंगे।
पाकिस्तान
आपको नहीं लगता कहीं ना कहीं उनके कंसर्न्स भी सही हैं?
उनके कंसर्न बिल्कुल गलत है, वो पाकिस्तान को बदनाम करना चाहते हैं और हम हम हाँ नहीं वो करना चाहते हैं ना कि वो उनको सिक्योरिटी कंसर्न है वो नहीं आ रहे, तो इसमें बदनामी किसकी हमारी है ना।
सर हम करना चाहते हैं, वो करना चाहते हैं जी। कल बाजौर के अंदर धमाका हुआ, उसमें उसमें हम अपनी बदनामी खुद कर रहे हैं। हम क्यों नहीं बम ब्लास्ट को अपने अंदर की दहशतगर्दी को काबू कर पा रहे?
ये जो दहशतगर्दी है ये भी कौन करा रहा है, इंडिया करा रहा है और कौन करा रहा है।
सर हम इस तरह तो पाकिस्तान को कमज़ोर और इंडिया को मजबूत कह रहे हैं। आप मान रहे हैं कि इंडिया करवा रहा, हमारे क्या इदारे कमज़ोर हैं जो इंडिया करवा रहा है यहाँ पे? इस तरह तो हम इस तरह तो हम गलत बयानी कर रहे हैं ना सर।
देखिए इदारे
मानने वाली बात यहाँ पर यह है कि बात माने या ना माने वो मजबूत है, हम एग्री हो गए वहाँ पर जाने के लिए। क्या कहेंगे आप?
ये तो कह रहे हैं ना कि हम हमने अपने आप को कमज़ोर कमज़ोरी हमारी अपने अपनी जो है ना हमें आप, अपने आप को खुद कमज़ोर किया है।
नहीं सुन,
हमने ये मान लिया कि हम कमज़ोर हैं, हमें नहीं मानना चाहिए। कम से कम हम मुसलमान हैं, हमारा ईमान ये होना चाहिए कि हम ताकतवर हैं, हम कमज़ोर नहीं हैं।
हम कमज़ोर नहीं हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हम
सर हम ताकतवर इसलिए हैं अगर हमारे पास पैसा ज़्यादा हो, हम ताकतवर इसलिए होंगे हमारे पास जब जब हम हमारा पासपोर्ट दुनिया के पहली रैंकिंग पे आए, पासपोर्ट दुनिया का वस्त तरीन, दुनिया का वस्त तरीन पासपोर्ट हमारा।
पैसा हो गया
अगर आप बात करेंगे इंडिया का इस टाइम अस्सी नंबर पर आ रहा है, हमारा वस्त तरीन चौथा पासपोर्ट है, रैंकिंग एक दो तीन चार, रैंकिंग सबसे लास्ट वाला पासपोर्ट हमारा।
अगर इस साइड पे आएंगे ना तो ये फिर बड़ी चीज़ें होती हैं। एज ए मुसलमान हम सूद हराम है, हम वो जो है ना कर्ज़ा ले रहे हैं, कर्ज़ा लेकर हम भंगड़े डाल रहे हैं जी कि हमने ये कर्ज़ा ले लिया। पाकिस्तान वो मुल्क है, 1960 में पाकिस्तान ने जापान को और कोरिया को जो है ना वो
यही तो
दिया दिया।
कर्ज़ा दिया था। उसके बाद उसके बाद जो है ना डेवलपमेंट होनी चाहिए, बजाय उसके बाद तरक्की।
ये जापान और कोरिया को कर्जा दिया था। अभी कुछ वीडियो में सुन रहा था कि चीन और जर्मनी को कब्जा, कर्जा दिया था।
पाकिस्तान की इकोनॉमी इतनी बढ़िया कितनी हो गई सर कि आप कर्जा देने लगे। जब से आप पैदा हुए हैं ना 1947 से, तब से आप कर्जे ले रहे हैं। कर्जा दिया कब आपने? जर्मनी को कर्जा, चीन को कब्जा कर्जा, जापान को कर्जा, कोरिया को कर्जा। अरे कुछ ऐसी बात करो जो पुख्ता हो।
करने के हम जो है ना कमज़ोर हुए, क्यों कमज़ोर हुए हैं कि हमारे माशरे में ऐसी ऐसी गलत चीज़ें हैं कि रिश्वत और हमारे सियासतदान भी ऐसे ही हैं जिसके अब वो डॉलर आया नीचे डॉलर आया ना हमारे पास कितने I am ने दिया हमें तो उसमें गाड़ियाँ नहीं आ गई हैं।
हाँ जी, तीन बिलियन डॉलर। सर यही तो हम अपने अपने जो कमजोरियां वो दूसरों पर डाल रहे हैं ना। हम अगर इंडिया को कह रहे हैं भाई वो तो स्ट्रोंग है, अभी देखिए दुनिया की पांचवी बड़ी मईशत बना ली उन्होंने।
नहीं, मईशत तो उनकी ठीक है, ये ये मानना चाहिए, लेकिन ये नहीं करना चाहिए ना कि इंडिया इंडिया हमें ये कि आप हमारे घर में आए और हम आपके घर में नहीं जाते। यहाँ पे हमें स्टैंड लेना चाहिए। जब तक हम स्टैंड जब तक कोई बंदा स्टैंड या कोई कंट्री स्टैंड नहीं लेती वो कभी भी तरक्की नहीं कर सकती।
सर स्टैंड किस चीज़ का लें, किस चीज़ का लें? अगर देखें दुनिया दुनिया देखेगी ना, यहाँ पर बाजौर के अंदर बम धमाका हुआ, जब इलेक्शन नज़दीक आते हैं यहाँ पर बम ब्लास्ट हो जाते हैं, तो कैसे दुनिया कंसर्न, दुनिया को तो कंसर्न होगा ना हमसे सर।
ईमान का
ये हमें अपनी गलती भी अपनी गलती भी तो मान लेनी चाहिए कि भाई हाँ हमारे मसाइल ख़राब हैं, हमें अकड़ना नहीं चाहिए, हमें ये नहीं कहना चाहिए भाई वो नहीं आ रहे तो उसका बाइकआउट करो। सर उन्हें कहें कि हम अपने मामला ठीक करेंगे, रिलेशन बेहतर करने के बारे में सोचनी चाहिए। सर हमारे अंदर ये जो उनसे अकड़ जज्बा है ना कि भाई हम तबाह कर देंगे, वही आज हमें लेकर डूबा। अगर हम बयाना रवि रख के दरमियानी बात करें ना, अपनी गलती मान लें, हाँ भाई हमारे हालात ख़राब हैं, हम इसे ठीक कर लेंगे आने वाले टाइम के अंदर।
अब अब
मैं गलत बात कर रहा हूँ? अगर ये चीज़ मानेंगे तो हमारे हालात बेहतर होंगे या नहीं होंगे फ्यूचर में?
इंशाल्लाह बेहतर हो जाएंगे, सबसे बेहतर हो जाएंगे हालात।
बिल्कुल सही सर, मान लेना चाहिए हमें अपनी गलतियाँ।
लेकिन ये गलती अब ऐसे तो ऐसे तो हमें घोटे नहीं टेकने चाहिए ना दुश्मन के आगे कि जो जो हमारे जो है ना आप उनका मीडिया देख लें।
एक एक मिनट, ये देखो हमारा इंडिया दुश्मन मुल्क ज़रूर है, लेकिन हमारे हुक्मरानों को भी सोचना चाहिए कि कर्जा ले रहे क्या क्या लोग बाहर वाले हम पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम तराशी कर रहे हैं, लेकिन ये सब मिल के हमको भी सोचना, हम भी पाकिस्तानी हैं, लेकिन सब मिल के ना बेहतर दे बेहतर की तरफ हालात लेके आने चाहिए।
सर मसला सारा यहाँ पर है कि एक मांगने वाले की इज्जत नहीं होती, इंडिया देने वाला। अभी इंडिया आईएमएफ को कर्जा देता, आपको पता है आईएमएफ के अंदर इंडिया के दो परसेंट शेयर्स हैं।
हाँ बिल्कुल शेयर है उनकी।
वर्ल्ड वर्ल्ड बैंक के अंदर इंडिया का जो सीईओ है वो इंडिया इंडियन बैठा हुआ है। कर्जा हम पूरे पूरे के पूरा ईगो पूरा का पूरा सिस्टम इंडिया से होकर गुजरता है, तो हम यहाँ पर ना करके अभी हमारी टीम ना करे और अगले दिन पता चले कि भाई आईएमएफ ने कर्जा देना बंद कर दिया।
आप देखें ना हम हमारा क्रिकेट भी जो है ना, ये क्रिकेट हमारा नहीं है, इंडिया का है। इंडिया इंडिया का सबको कंट्रोल, क्रिकेट पे भी इंडिया का कंट्रोल है, हमारा कोई कंट्रोल नहीं है, ठीक है ना।
बिल्कुल सही बात है।
जितना भी जितनी भी जितनी भी कंट्री हैं जितनी भी कंट्री हैं क्रिकेट के हवाले से, वो सब सब पे जो है ना इंडिया कंट्रोल है। जो जितना पैसा इंडिया लगाता है ना कोई कंट्री नहीं लगा सकती।
चलें नफरतों को छोड़ दें, अब बात करते हैं, आपको प्लेयर्स में से, इंडियन प्लेयर्स में से सबसे बेहतरीन प्लेयर कौन लगता है आज के टाइम के अंदर?
इस वक्त जो है
ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ, ਸਿਰਫ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਹੀ ਹੈ। ਅੱਛਾ।
विराट कोहली अच्छा खिलाड़ी है उनका जो है ना।
विराट कोहली अच्छा है।
हाँ जी।
चलें गाइस, सौ बातों की एक बात, कोई अच्छी बात भी है निकली इनके मुंह से, बहुत अच्छा लगा वो सुन के। विराट कोहली इनके फेवरेट प्लेयर्स हैं। आप बताइएगा इनकी बातें आपको कैसी लगी। बहुत शुक्रिया, thank you so much and nice to talk with you.
वो thank you.
अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप?
जी वालेकुम सलाम। जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ।
सर नाम आपका?
मुबशिर शाह।
क्या करते हैं?
मैं जॉब करता हूँ।
सर एक बहुत बड़ी खुशखबरी समझ लें आप, मैच होने जा रहा है पाकिस्तान और इंडिया का, वो भी इंडिया के अंदर। हमारी टीम कहती रही कि भाई पाकिस्तान कहता रहा कि पीसीबी कहता रहा कि इंडिया नहीं जाना नहीं जाना, लेकिन वो आ नहीं रहे, हम जा भी रहे हैं।
इसमें टोटली जो है ना पॉलिटिक्स जो है ना वो शामिल होती है। अब हमारे पास जो गवर्नमेंट है वो उस तरह स्टैंड नहीं ले सकती। हमारी अवाम की राय भी यही होनी चाहिए कि अगर वो नहीं ना आते, उनके अंदर थोड़ी सी ईगो है, अपने आप को उनका पैसा आ गया है बी सी सी के पास, वो ये समझते हैं कि यार हम लोग अपनी जगह पे खेलें, अपने ग्राउंड खेलें, अपना अंपायर भी अपने हो, सारा कुछ अपना हो। हमारे पास उतनी उतना ना तो पैसा है, ना हमारी कोई ग्राउंड रियलिटी है कि हम लोग, हमारे पास ना तो इस तरह का कोई लीडर है कि जो उनको आगे से शटअप कॉल दे सके। ठीक है, मजबूर होते हैं कि हमें बी आई सी सी से पैसे मिलते हैं, अगर आप उसमें विड्रॉ करते हैं तो हमारे लिए प्रॉब्लम आएगी, फाइनेंशियली प्रॉब्लम आएगी, तो मजबूरी में जाना चाहिए। चलो ठीक है, अगर जाते हैं तो उसके लिए फिर हमें ये उम्मीद करते हैं कि हम अच्छा उसे यहाँ खेल पेश करें और वहाँ से वर्ल्ड कप जीत के वापस आएँ।
मजबूरी में आपने कहा कि मजबूरी में जाना चाहिए। सर आ, क्या उनका आना यहाँ पर ज़रूरी है इतना? अगर हम दूसरी तरफ से देखें तो जहाँ पर सिक्योरिटी कंसर्न्स है हमारे मुल्क के अंदर, जहाँ पर उन्होंने बताया कि भाई यहाँ पर बॉम्ब ब्लास्ट हो रहे हैं, अभी आ, जो अभी बाजौर के अंदर जो बॉम्ब ब्लास्ट हुआ, उन्होंने कहा कि आपके prime minister, ex prime minister को गोली मार दी जाती है इतने सारे भीड़ के अंदर। हम एक तो हमारे दुश्मन मुल्क है, दूसरी बात तो अगर वो आ जाते हैं तो वो कहते हैं कि इस बात की क्या गारंटी है, थोड़ी बहुत तो हमारे बीच में अभी अनबन है, अगर कुछ हो जाता है उन हमारी टीम को वहाँ पर आकर फिर हालात ज़्यादा ख़राब हो सकते हैं। सर उनके कंसर्न भी तो सही है।
सर इसमें यह है, अगर तो हालात ख़राब हैं तो वो किसी जगह पे भी हो सकते हैं ना। अगर अब आप इंग्लैंड इंग्लैंड में देखें, ऑस्ट्रेलिया में देखें, वहाँ बम ब्लास्ट होता है और दूसरी जगह पे स्टेडियम में मैच हो रहा होता है। न्यूजीलैंड के अंदर बांग्लादेश की टीम पे हमला हुआ है, ठीक है, बाकायदा हमला हुआ है, उसके बाद भी उन्होंने अपना टूर कंटिन्यू किया है। हम लोग सेक्रीफाइस करते हैं, वो क्यों नहीं करते?
सर मसला ये है ना, एक यहाँ पर एक बात समझने की है, यहाँ पर वहाँ पर उन मुल्कों की दुश्मनी नहीं थी, हमारी दुश्मनी भी है आपस में।
उनकी अपनी अना है ना एक।
अगर बात करें यहाँ पर श्रीलंकन टीम के साथ क्या हुआ, अगर आपने कहा कि पाकिस्तान के उनके हिंदुस्तान के अंदर ईगो है इसीलिए वो नहीं अभी नहीं भी आता, सर श्रीलंका के अंदर जाता हिंदुस्तान खेलने के लिए, बांग्लादेश के अंदर जाता, इनसे छोटी कंट्रीज तो मजीद और कोई होगी नहीं, पाकिस्तान तो फिर भी उनसे बड़ा ही है। लेकिन मैं बात करूँगा ईगो की यहाँ पर बात नहीं, यहाँ पर सिक्योरिटी कंसर्न्स है जो कि हमें मान लेना चाहिए, हमें हमें मान लेना चाहिए कि हाँ भाई वाकई में यहाँ है, लेकिन हमें आंखें बंद कर लेने से भी सच्चाई छुप नहीं सकती। क्या ख्याल है?
मैं मैं आपको बताता हूँ, एक्चुअली इसके पीछे काफ़ी रीजंस होती हैं। इंडिया बेसिकली चाहता ही नहीं है कि पाकिस्तान के अंदर क्रिकेट बहाल होती। हमारे अंदर यहाँ पे क्रिकेट बहाल हुई, इंग्लैंड खेल के गई है, ऑस्ट्रेलिया खेल के गई है, न्यूजीलैंड खेल के गई है, श्रीलंका खेल के गई है, वेस्ट इंडीज खेल के गई है, तो वो क्यों नहीं आ सकते?
ओके फिर से मैं वही बात,
कंसर्न ये है ना, उनकी सिर्फ और सिर्फ अपनी पर्सनल राय है। आईसीसी उनको फोर्स करे, यहाँ पे एशिया कप पाकिस्तान में होना था ना, ठीक है, क्यों नहीं हो रहा? सिक्योरिटी कंसर्न नहीं है। अगर हम उनको सिक्योरिटी दे सकते हैं,
आपने जिन जिन मुल्कों का नाम लिया उनके साथ पाकिस्तान की दुश्मनी है।
दुश्मनी की बात ही नहीं यहाँ पे। क्रिकेट को कोई भी ख़राब नहीं करना चाहता।
क्रिकेट को ख़राब करने वाली बात नहीं है, जिनके साथ आपकी
तो श्रीलंका वाली टीम पर क्यों अटैक हुआ था, क्यों गोलियां चली थी, ए के सैंतालीस से क्यों गोलियां बरसी थी, दर्जनों प्लेयर उसके घायल हो गए थे, क्यों घायल हुए थे? श्रीलंका से कौन सी दुश्मनी थी भाई? श्रीलंका से दुश्मनी नहीं थी तब उस पर अटैक हो गया भाई। हमारे साथ तो आप लोग क्या करेंगे पता नहीं, श्रीलंका से तो कोई दुश्मन, दुश्मनी नहीं थी आपकी, तब क्यों उनके प्लेयर पर अटैक हुआ, उनके बस पर अटैक हुआ, अंधाधुंध गोलियां चलाई गई, क्यों? क्या ऐसे लॉजिक देते हो यार?
बनती नहीं है यार। यहाँ पर बात थोड़ी समझने की है, आप थोड़े कॉमन सेंस, थोड़ा कॉमन सेंस यूज करें।
चलें चलें, मैं मैं आपकी बात मान लेता हूँ। मुझे बताएं, मैं आपको बताता हूँ, आप बताएं, पाकिस्तान वहाँ जा रहा है, पाकिस्तान की दुश्मनी उनके साथ है।
जी सर, वहाँ पर बम ब्लास्ट कहाँ हो रहे
जितने भी, एक मिनट, जितने भी वहाँ पे मैचेस हुए हैं, जब दो हज़ार छः में वहाँ पे टेस्ट मैच हो रहा था, उस टाइम उन्होंने बोतलें फेंकी हैं, ठीक है। जब अफरीदी खेल रहा था, इंजमाम खेल रहा था, यूनस खान ने थ्री हंड्रेड टू हंड्रेड किया था। अब वो जो इतने ज़्यादा वो इंतहा पसंद है, जब वो करें तो वो मसला नहीं है।
बोतल फेंकना इंतहा पसंदी हो गई और उधर बम ब्लास्ट करना, ए के फोर्टी सेवन से टीम के ऊपर गोलियां चलाना, ये कोई इंतहा पसंदी नहीं है बॉस। फूल बरस रहे थे। यह है लॉजिक पाकिस्तान का। ऐसे जाहिल लोग लॉजिक देंगे, बोतल फेंकने की घटना को आप बम ब्लास्ट से कंपेयर कर रहे हैं। बोतल फेंकने वाला दहशतगर्द हो गया, बम ब्लास्ट करने वाला नहीं, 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 अरे कुछ नहीं हुआ। ऐसा सिर्फ पाकिस्तान के लोग ही बोल सकते हैं। कमाल की थेथरोलॉजी है भाई।
पाकिस्तान के अंदर कौन से ब्लास्ट हो रहे हैं?
सर? बोतल फेंकनी अलग बात है, लेकिन ब्लास्ट सर वो जो बाजौर के अंदर हुआ वो पाकिस्तान के अंदर हुआ कि वो पेशावर के अंदर हुआ? सॉरी, हाँ,
बाजौर के अंदर वो पहले भी आपके, सॉरी, आपके पहले भी वहाँ पे हो रहे हैं, वो इतना बड़ा कंसर्न नहीं है। आपके स्टेडियम में यहाँ पे कदाफी में मैच होने हैं, कराची में होने हैं, आपकी फुल वहाँ पे सिक्योरिटी है, इतना बड़ा इशू नहीं है। वो सिर्फ क्रिएट करते हैं, दुनिया को दिखाते हैं कि जी हमारे पाकिस्तान के अंदर हम लोग भी सेफ घूम रहे हैं।
जो बात मुझे समझ में आ रही, काश आपको भी बात समझ में आती। सर सिक्योरिटी कंसर्न्स है, वो हमारे दुश्मन मुल्क है, वो यहाँ पर आकर खेल नहीं सकते सर।
वो आप,
अगर फॉर एग्जांपल, फॉर एग्जांपल कि आज आ जाते हैं वो यहाँ पर, अगर उनके साथ कुछ भी हल्का से भी कुछ हो जाता है तो हालात पहले ही बहुत ख़राब है हमारे बॉर्डर्स के अंदर, आप देखते हैं बहुत हालात ख़राब हैं। अगर उनके टीम के किसी भी मेंबर को कुछ भी हल्की सी खरोच आ गई तो हालात बहुत ज़्यादा बद से बदतर हो सकते हैं।
मैं मैं आपको जवाब देता हूँ, उनका सफ़ीर बैठा हुआ इस्लामाबाद में बैठा है, उसको क्यों नहीं कुछ होता?
जी सर, वो सफ़ीर है सर।
सफ़ीर है, इनको भी बुलेट सिक्योरिटी मिलती है, इनको गाड़ियाँ आगे पीछे होती हैं। ये ये टोटली गलत है, ये टोटली गलत है।
चलें गाइस, इसका फैसला आपने करना है, इसका फैसला आपने करना है, क्या ये भाई के कंसर्न जो है वो सही है या नहीं है, आपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। Thank you so much and.
अब ऐसे जाहिलों पर क्या comment करना, तो आपके सफीर भी तो हमारे दिल्ली में बैठे हैं, तो हिसाब बराबर है ना।
कुलभूषण जाधव को टांग क्यों नहीं दिया आपने अभी तक? फांसी पर लटकाया क्यों नहीं? आर्मी कोर्ट ने तो कह दिया ना कि जी दोषी है, टांग देते। क्यों नहीं टांगा पता है? उन नेपाल से कर्नल हबीब आपके गायब हो गए। आप बैलेंस करना समझते हैं? बैलेंस करना, power balance, act of balance. Kulbhushan Jadhav आपने ईरान से उठाया ना हमारा, और उसको कहना है कि जी दहशतगर्द है, उसको आप टांगने की तैयारी में थे। आज तक इसलिए टांग नहीं पाए क्योंकि कर्नल हबीब जो है ना वो इधर से उठा लिए गए। किसने उठाया हमें नहीं पता, रा ने उठाया, किसने उठाया, लेकिन हाँ आपकी एजेंसी को पता है कि कर्नल हबीब किसके पास है। आपकी कंट्री भी कहती रहती है कि कर्नल हबीब को इंडिया ने उठवाया है भाई, पता लगाया जा कहाँ है किधर है। अगर कर्नल हबीब नहीं उठाए गए होते ना तो कुलभूषण जाधव को आप लोग टांग चुके होते फांसी पर। उसी तरह हमारे सफीर पर आपके यहां इसलिए अटैक नहीं हो सकता क्योंकि आपके सफीर बैठे हुए हैं हमारे यहां दिल्ली में, तो अगर उधर खरोंच आई तो खरोंच इधर भी आएगी। लेकिन क्रिकेट मैच में ऐसा नहीं है। और जब भी आप लोग ऐसी बातें करते हैं तब आप लोग क्यों भूल जाते हैं, आज से सात आठ साल पहले, दस साल पहले पाकिस्तान की टीम भी नहीं आई थी इंडिया खेलने, और उन्होंने कहा था कि इंडिया में सिक्योरिटी कंसर्न है। सोचिए, तब तो आप लोगों ने नहीं उठ खड़े हुए कि नहीं नहीं कोई सिक्योरिटी कंसर्न नहीं है, भेजो टीम को इंडिया। तब किसी ने बोला था? किसी ने नहीं बोला। तब वो जेन्युइन कंसर्न हो गया जी। आज जब पाकिस्तान में आए दिन धमाके हो रहे हैं, आए दिन लोग मारे जा रहे हैं, टीटीपी वाले आए दिन आपके फौजियों को मार रहे हैं, लेकिन नहीं नहीं कुछ नहीं हो रहा, एकदम शांत है, बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई पंगा नहीं होगा। वाह, ऐसी सोच आप लोग कैसे पैदा कर लेते हैं, मतलब समझ में नहीं आता मुझे, कैसे पैदा कर लेते हैं आप लोग। और देखिए, आप माने चाहे ना माने, पाकिस्तानियों की यह आदत है, पहले खूब बढ़ चढ़कर बोलेंगे ये कर देंगे वो कर देंगे, और उसके बाद झट से तिरानवे हजार की तरह सरेंडर कर देंगे। जनरल नियाजी आपका सरेंडर करने से एक दिन पहले तक बोल रहा था कि मेरी लाश के ऊपर से गुजरना पड़ेगा इंडियन आर्मी को, और 24 घंटे बाद उसने अपने तिरानवे हजार सैनिकों के साथ सरेंडर कर दिया। 24 घंटे भी नहीं लगे उसको पलटने में। आप लोग भी वही हो, बड़ा हीरो बन रहे थे फन्ने खां, नहीं जाएंगे हम, नहीं जाएंगे, नहीं जाएंगे, नहीं जाएंगे, भाव ही नहीं दिया इंडिया ने। अब कहना पड़ा नहीं नहीं जाएंगे हम खेलेंगे। आइए, स्वागत है भाई आपका, भरपूर स्वागत किया जाएगा आपका, और आपको मजा आएगा मैच देखकर। जीते हारे कोई भी, इंडिया जीते पाकिस्तान जीते कोई बात नहीं, क्रिकेट का गेम है, हार जीत होती रहती है, लेकिन मजा आएगा आपको। तो अपने आप बम धमाके बंद करवा दीजिए, देखिए हमारी टीम भी जाएगी आपके यहां। आपके यहां जो इंटरनल केओस मचा है, बताइए कि जिस कंट्री में उसका अपना पीएम सेफ ना हो, एक्स पीएम, भरे सरेआम भीड़ चारों तरफ से मौजूद और वहां पर गोलियां मारी जाती हैं उसको, दुश्मन देश का आदमी क्या सेफ रहेगा यार? चलिए comment में जरूर बताइएगा। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।